जय माता की दोस्तों, आज हम बात करेंगे नवरात्र के पांचवें दिन के बारे में। नवरात्र के पांचवें दिन माँ दुर्गा के पांचवें रूप स्कंदमाता की पूजा की जाती है। आज हम जानेंगे कि नवरात्र के पांचवें दिन किस प्रकार से आप सभी को पूजा करनी है। पांचवें दिन की पूजा के आखिर क्या महत्व होते हैं, स्कंदमाता के पीछे की कहानी भी जानेंगे। जो भी भक्त स्कंदमाता की सच्चे मन से पूजा अर्चना करता है, उन भक्तों को सुख और शांति प्रदान होती है। देवासुर संग्राम स्कंद की माता होने के कारण इनका नाम स्कंदमाता पड़ गया। भगवान कार्तिकेय का नाम ही स्कंद है। माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप देवी स्कंदमाता की उपासना नवरात्र के पांचवें दिन की जाती है। इस दिन साधक का मन विशुद्ध चक्र में अवस्थित होना चाहिए। स्कंदमाता की चार भुजाएं हैं। वहीं माता ने अपनी दाहिनी भुजाओं में भगवान कार्तिकेय को बालक रूप में पकड़ रखा है। स्कंदमाता की दूसरी भुजा अभय मुद्रा में उठी हुई है। देवी स्कंदमाता के अन्य दो हाथों में कमल पुष्प है। वह कमल पुष्प के आसन पर विराजमान करती हैं। चलिए जानते हैं कैसे हुआ देवी के स्वरूप का जन्म। असुर तारकासुर ने कठोर तपस्या कर ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया था और जब ब्रह्मा जी ने उससे प्रसन्न होकर उससे वरदान मांगने को कहा तो चतुर तारकासुर ने एक चाल चली। तारकासुर जानता था कि भगवान शिव आजीवन विवाह नहीं करेंगे, इसलिए उसने ब्रह्मा जी से भगवान शिव के पुत्र कार्तिकेय द्वारा मारे जाने का वरदान मांगा। तब भगवान शिव ने देवी पार्वती से विवाह कर लिया और तब उनके पुत्र कार्तिकेय का जन्म हुआ। कार्तिकेय का वध करने के लिए तारकासुर आतुर था। तब अग्निदेव ने माँ पार्वती की आज्ञा बिना कार्तिकेय को चुरा लिया। अग्निदेव की इस गलती से देवी पार्वती बहुत ही क्रोधित हुई और उन्होंने अग्निदेव को यह श्राप दिया कि वह सही और गलत का कभी भेद नहीं कर पाएंगे और अकारण ही हर चीज को अग्नि से भस्म कर देंगे। बस तभी से आग के संपर्क में आने वाली कोई भी चीज नष्ट हो जाती है। अग्नि देवता को यह श्राप देते हुए पार्वती जी स्कंदमाता के रूप में आ जाती है और अपने हाथ में कार्तिकेय को उठाकर कैलाश की ओर चल पड़ती हैं। चलिए अब जानते हैं स्कंदमाता की पूजा का महत्व। नवरात्र के पांचवें दिन माँ दुर्गा के पांचवें रूप स्कंदमाता की पूजा की जाती है। स्कंदमाता की उपासना करने से भक्तों की सभी मुरादें पूरी हो जाती हैं। भक्तों को सुख और शांति की प्राप्ति होती है। चलिए जानते हैं पांचवें दिन आपको किस प्रकार से पूजा करनी है जिससे स्कंदमाता प्रसन्न हो। सबसे पहले आप एक लकड़ी का पट्टा लीजिए या फिर चौकी लीजिए, उस पर गंगा जल छिड़ककर उसे साफ कर लें और फिर उस पर पीले रंग का वस्त्र चढ़ा दें और फिर उसके ऊपर ओम लिख दें और इस पर स्कंदमाता की मूर्ति या तस्वीर को स्थापित करें। और जिस भी मनोकामना के लिए आप स्कंदमाता की उपासना कर रहे हैं तो स्कंदमाता की उपासना करते समय चौकी पर आप अपनी मनोकामना को टिका रखें। और अब अपने हाथों पर पीले रंग के फूल लें और देवी माता के दिव्य स्वरूप का स्मरण करें।
ध्यान के पश्चात हाथ में लिए फूल चौकी पर छोड़ दें। अब स्कंद माता का पंचोपचार के साथ पूजन करें। स्कंद माता को पीले रंग की मिठाई और फल अर्पित करें। भोग लगाने के बाद स्कंद माता की आरती और स्मरण करें और स्कंद माता को प्रसन्न करने के लिए इस मंत्र का जाप आप 108 बार करें। मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु माँ स्कंद माता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का जाप आप 108 बार करें और माता रानी से हाथ जोड़कर जो भी आपकी भूल चूक हुई हो इस पूजा में उसके लिए आप माफी मांगें। स्कंद माता की पूजा के अंत में स्कंद माता के साथ साथ आप शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा और माँ कुष्मांडा को भी याद करें। स्कंद माता की पूजा में पीले रंग के वस्त्र धारण करना बहुत ही शुभ माना गया है। अगर आप भी पीले रंग के वस्त्र धारण करके माँ स्कंद माता की पूजा करेंगे तो आपकी सारी मनोकामना पूरी हो सकती है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।